तो हाय गाइस, तो आज हम बात करने वाले हैं हड़प्पा सभ्यता। चलिए हड़प्पा सभ्यता के बारे में हम कुछ फैक्ट जान लेते हैं। चलिए इसका पहला पॉइंट है कि हड़प्पा सभ्यता का परिचय जान लेते हैं। इसके परिचय में जैसे कि पहला है कि भारत के इतिहास सिंधु घाटी सभ्यता से प्रारंभ होता है। ठीक है, भारत के इतिहास कहाँ से स्टार्ट होता है? तो एसेंट यानी प्राचीन भारत सिंधु घाटी सभ्यता से स्टार्ट होता है, जिसे हम हड़प्पा सभ्यता के नाम से जाने जाते हैं। दूसरा पॉइंट है, यह सभ्यता लगभग पच्चीस सौ ईसा पूर्व दक्षिण एशिया के पश्चिमी भाग में फैली हुई थी, जो कि वर्तमान में पाकिस्तान तथा पश्चिमी भारत के नाम से जाना जाता है। देखिए कहाँ से कहाँ तक फैली थी, देखिए ये लगभग पच्चीस सौ ईसा पूर्व पुरानी है। ये दक्षिण एशिया के पश्चिमी भाग में फैली हुई थी, दक्षिण एशिया का पश्चिमी भाग में, जो कि वर्तमान में कहाँ है? तो पाकिस्तान तथा पश्चिमी भारत के नाम से जाना जाता है वर्तमान में। देखिए तीसरा पॉइंट देखिए हड़प्पा सभ्यता से क्या है, तो सिंधु घाटी सभ्यता मिस्र, मेसोपोटामिया, भारत और चीन के चार सबसे बड़ी प्राचीन नगरीय सभ्यताओं में सबसे अधिक है। जैसे कि हम आगे बताएंगे वीडियो में कि सिंधु घाटी सभ्यता इतने इसकी सभी चीज़ें, जैसे कि नगर योजना ले लीजिए आप, सड़क प्रणाली लीजिए, भोग विलास लीजिए, रहन सहन लीजिए, सभी यानी कि मिस्र, मेसोपोटामिया, चीन के सभ्यता से बहुत अधिक मात्रा में उन्नत थी।
ख्वाब में मत रहना कि आ गए हो, कोचिंग कर रहे हो तो यूं निकल जाएगा।
ठीक है,
ये।
नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट पॉइंट देखिए क्या है, 1920 में भारत पुरातत्व विभाग द्वारा किए गए सिंधु घाटी के उत्खनन से प्राप्त अवशेषों से हड़प्पा सभ्यता तथा मोहनजोदड़ो जैसे दो प्राचीन नगरों की खोज हुई। तो किसके द्वारा खोज हुई? तो भारत पुरातत्व विभाग द्वारा। तो कब खोज हुई? तो 1922 में खोज हुई। चलिए हमारा नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। देखिए हमारा नेक्स्ट पॉइंट क्या है, भारत पुरातत्व विभाग, यही पुरातत्व विभाग जो 1920 में हड़प्पा सभ्यता यानी कि हड़प्पा और मोहनजोदड़ो जैसे दो प्राचीन नगरों की खोज हुई थी। तो वही विभाग द्वारा यानी भारत पुरातत्व विभाग द्वारा तत्कालीन डायरेक्टर जनरल जॉन मार्शल, कौन डायरेक्टर? तो जनरल जॉन मार्शल ने सन 1924 में सिंधु घाटी सभ्यता में एक नई सभ्यता की खोज घोषणा की गई। सिंधु घाटी सब सिंधु घाटी में एक नई सभ्यता की खोज की। इस सभ्यता का क्या नाम था? तो इस सभ्यता का नाम क्या था? हड़प्पा सभ्यता। तो किसके काल में हुई थी? तो जनरल जॉन मार्शल, यानी डायरेक्टर कौन था? तो हेलो गाइस, तो आज हम बात करने वाले हैं सिंधु घाटी सभ्यता का नामकरण और इसकी भौगोलिक विस्तार कहाँ से कहाँ तक फैली हुई है, इसके बारे में इस वीडियो में हम पूरी तरह से डिटेल्स में जानेंगे। चलिए आते हैं हम सिंधु घाटी सभ्यता का नामकरण में और इसके नामकरण किस आधार पर रखे गए हैं उस पर हम चर्चा करेंगे। जैसे कि सिंधु घाटी सभ्यता का नामकरण किस आधार पर रखा गया है, इसमें विद्वानों का बहुत अनेक अनेक मत है। चलिए हम देखते हैं क्या मत, क्या क्या मत है इसके नामकरण में। जैसे कि सिंधु घाटी सभ्यता क्षेत्र अत्यंत व्यापक था, ठीक है। आरंभ में हड़प्पा और मोहनजोदड़ो की खुदाई से इस सभ्यता का प्रमाण मिले, अतः विद्वानों ने इसे सिंधु घाटी सभ्यता का नाम दिया। क्या नाम दिया विद्वानों ने? सिंधु घाटी सभ्यता का, क्योंकि ये क्षेत्र सिंधु और उसकी सहायक नदियों के क्षेत्र में आते थे। किस किस नदी की? सिंधु और सहायक नदी, सिंधु की जो सहायक नदी थी उस नदियों के क्षेत्र में आते थे। कौन? ये सिंधु घाटी यानी हड़प्पा सभ्यता, ठीक है। पर बाद में रोपड़, लोथल और कालीबंगा और बनवाली, देखिए बनवाली हुआ, कालीबंगा, रंगपुर, रोपड़, लोथल आदि क्षेत्रों में इस सभ्यता का अवशेष मिले जो सिंधु और उसके सहायक नदियों के क्षेत्र के बाहर था। ये क्या था? बाहर था, ठीक है। इस क्षेत्र के कहाँ बाहर था? तो ये नदियों के क्षेत्र से बाहर था। अवशेष मिले जो सिंधु और उसकी सहायक नदियों के क्षेत्र से बाहर था। तो कौन कौन से स्थल बाहर था? जैसे कि रोपड़ हुआ, लोथल हुआ, कालीबंगा हुआ, बनवाली, रंगपुर। ये क्षेत्र ऐसे थे जो उसकी सहायक नदियों के क्षेत्र से बाहर थे। अतः इतिहासकार इस सभ्यता का प्रमुख केंद्र हड़प्पा होने के कारण इन बीच में हड़प्पा है वो बोलते थे बीच में, ठीक है। और मैप के द्वारा हम समझेंगे पीछे। चलिए हम नेक्स्ट ओर बढ़ते हैं। चलिए इसके विस्तार की ओर बढ़ते हैं। देखिए जैसे कि विस्तार देखिए, जैसे विस्तार देखिए मांडा, मांडा आपको उत्तरी सीमा हो गया। तो आप क्वेश्चन पूछ सकता है कि ये हड़प्पा सभ्यता का उत्तरी स्थल क्या है? तो मांडा है। देखिए पूर्वी स्थल देखिए क्या है, पूर्वी स्थल आलमगीरपुर है जो उत्तर प्रदेश में पड़ता है। देखिए पश्चिमी सीमा, पश्चिमी सीमा देखिए जो बलूचिस्तान जो पाकिस्तान में है, पाकिस्तान का जो सबसे पश्चिम एरिया है जो बलूचिस्तान कहलाता है, वहाँ का एक क्षेत्र है जो हड़प्पा सभ्यता में पड़ता था, सुतकांगेडोर, ठीक है। वो क्षेत्र ऐसा है जो सिंधु घाटी सभ्यता का पश्चिमी सीमा है। जैसे कि देखिए महाराष्ट्र दक्षिणी सीमा देखिए, दक्षिणी सीमा देखिए दायमाबाद है जो कहाँ पड़ता था? महाराष्ट्र में पड़ता था। आप क्वेश्चन मिलान चिन्ह दे सकता है कि सिंधु घाटी सभ्यता का मिलान चिन्ह करे। अब दे दिया आलमगीर, तो कौन क्षेत्र में कौन सा सीमा है? अब इस तरह क्वेश्चन पूछ पूछता है, ठीक है। जैसे कि देखिए यहाँ बताया गया है सिंधु घाटी सभ्यता कांस्य युगीन सभ्यता थी जिसकी उद्भव ताम्रपाषाण काल में भारत के पश्चिमी क्षेत्र में हुआ। देखिए इसका उद्भव देखिए ताम्रपाषाण काल में, या इसके पहले वाले काल में भारत के पश्चिमी क्षेत्र में। देखिए ऐसे भारत था ना, भारत है ऐसे, तो इसके पश्चिमी क्षेत्र में तो ये एरिया है, ये एरिया में इसकी मतलब कि ये फला फला बढ़ा, यहाँ पे इसका विस्तार था। और इसका विस्तार भारत के अलावा पाकिस्तान और अफगानिस्तान के कुछ क्षेत्रों में, में भी था। जैसे कि अब तो यहाँ पूरा ये एरिया जैसे जैसे कि पहले भारत पूरा था ना, अफगानिस्तान तक था, तो ये पूरा पूरा पाकिस्तान और अफगानिस्तान मिला ले, ये पूरा एरिया कहाँ पड़ता था? तो पूरा एरिया हड़प्पा का पड़ता था। जैसे जैसा कि आपको मैप के द्वारा समझाए थे और यहाँ पे यहाँ पे लिखा हुआ है कि सिंधु साहित्य सिंधु सभ्यता के भौगोलिक विस्तार उत्तर में मांडा, देखिए उत्तर में क्या था? उत्तर में मांडा था जो जम्मू कश्मीर में पड़ता था, और दक्षिण में नर्मदा नदी, नर्मदा नर्मदा नदी के मुहाने तक, दक्षिण में कहाँ तक? नर्मदा नदी के मुहाने तक। और पश्चिम में जैसे कि आपको बोले थे बलूचिस्तान का सुतका गंडेर था, ठीक है। और पूरब में क्या था? तो आलमगीरपुर था जो मेरठ तक था, जो मेरठ मेरठ कहाँ पड़ता है? तो ये यूपी में पड़ता है, ठीक है। और देखिए दूसरा नेक्स्ट है कि वह उत्तर से दक्षिण लगभग, उत्तर से दक्षिण, जैसे कि यहाँ है ना इस तरह, इस तरह मैप बनाया जाए भारत का, तो उत्तर से दक्षिण की ओर, उत्तर से दक्षिण की ओर ऐसे मान लीजिए जाए, उत्तर से दक्षिण की ओर, ये रहा उत्तर से दक्षिण की ओर, तो उत्तर से दक्षिण लगभग कितना है? ग्यारह सौ किलोमीटर। उत्तर से दक्षिण कितना है? ग्यारह सौ किलोमीटर, ग्यारह सौ किलोमीटर है, ठीक है। और पूरब से पश्चिम, यानी कि अब ले लीजिए पूरब से पश्चिम, इस एरिया ले लीजिए, पूरब से पश्चिम की ओर, तो कितना है? पूरब से पश्चिम कितना है? तो सोलह सोलह सौ मीटर है, ठीक है, सोलह सॉरी सोलह सौ किलोमीटर है तक फैली हुई थी, ठीक है। अभी तक उत्खनन तथा अनुसंधान द्वारा करीब अट्ठाईस सौ स्थल ज्ञात हुआ है। कितना? तो अट्ठाईस सौ स्थल ज्ञात हुआ है। देखिए पूरब से पश्चिम कितना था? सोलह किलोमीटर, ठीक है। उत्तर से दक्षिण कितना था? उत्तर से दक्षिण आपका था ये आपका जाके ग्यारह सौ किलोमीटर। नेक्स्ट को पॉइंट की ओर बढ़ते हैं, जैसे कि नोट में देखिए क्या लिखा हुआ है, नोट को समझते हैं। नोट में लिखा हुआ है कि वर्ष 2018 में उत्तर प्रदेश, ठीक है, वर्ष दो हज़ार अठारह में उत्तर प्रदेश के बागपत जिले, बागपत जिले के सादिकपुर सिनोली गांव से लगभग 2000 ईसा पूर्व के पुरातात्विक साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। 2000 ईसा पूर्व के पुरातात्विक साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। इस स्थल को भारत पुरातात्विक सर्वेक्षण ने राष्ट्र महत्व का घोषित किया है, उत्तर प्रदेश के बागपत जिले में, ठीक है, पुरातात्विक साक्ष्य प्राप्त हुआ है जो लगभग लगभग 200 ईसा पूर्व का बताया जाता है। कितना? 200 ईसा पूर्व का, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, जैसे कि इसमें बताया गया, नेक्स्ट में देखिए क्या बताया है कि सिंधु घाटी सभ्यता के अपने त्रिभुजाधिकार स्वरूप में थी, ठीक है, अपने किस स्वरूप में था? त्रिभुजाकार थी, जिसका क्षेत्रफल लगभग तेरह लाख वर्ग किलोमीटर है। कितना? लगभग तेरह लाख वर्ग किलोमीटर। अब देखिए यहाँ त्रिभुजाकार क्यों बताया गया है, इसके पीछे भी कारण है। जैसे कि ये भारत का मैप रहा, ठीक है, ये भारत का मैप रहा। तो देखिए यहाँ पे देखिए आपका यहाँ पे आलमगीर पुल आया, यहाँ पे मांदा आया, यहाँ पे सुतकानेर आया, यहाँ पे दायमाबाद आया। तो ये आप देखिए ये एक ट्रायंगल बन रहा है, ठीक है, ये एक त्रिभुजाकार बन रहा है, ठीक है, बन रहा है ना त्रिभुजाकार। ये देखिए ये सर्कल देखिए त्रिभुजाकार बन रहा है, इसीलिए इस क्षेत्र को त्रिभुजाकार स्वरूप दिया। अब क्वेश्चन पूछेगा कि सिंधु घाटी सभ्यता को किस स्वरूप में बताया गया है और किस स्वरूप में है, तो अब दे दिया आयतकार, त्रिभुजाकार, कुछ कुछ भी चार ऑप्शन दे सकता है, ठीक है, जिसमें इसका राइट क्या आंसर होगा तो त्रिभुजाकार होगा। देखिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है, सर्वप्रथम चार्ल्स मेसन, देखिए चार्ल्स मेसन का नाम आया, ने 1826 ईस्वी में सिंधु सभ्यता का पता लगाया। अब अब बोलेगा कि सर्वप्रथम सिंधु सभ्यता का पता किसने लगाया, तो चार्ल्स मेसन। तो कब लगाया, तो 1826 में, जिसका सर्वप्रथम वर्णन उनके द्वारा 1842 में प्रकाशित पुस्तक में मिलता है। अब इसका मतलब कि इसका वर्णन कब करता है, प्रकाशन कब करता है इस पुस्तक में, 1842 में, ठीक है। उसके बाद 1921 में भारत पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के तत्कालीन अध्यक्ष, अब देखिए अब क्वेश्चन पूछ सकता है कि भारत में उन्नीस सौ उन्नीस सौ इक्कीस का जो पुरातत्व सर्वेक्षण था वो कौन था, तो कौन था, तो जनरल मार्शल, ठीक है, तत्कालिक अध्यक्ष जनरल मार्शल के नेतृत्व में, किसके नेतृत्व में, तो जनरल मार्शल के नेतृत्व में, ठीक है, पुरातत्वविद दयाराम साहनी ने उत्खनन कर उसके प्रमुख नगर हड़प्पा, देखिए हड़प्पा है ना, हड़प्पा का पता लगाया। तो किसके अध्यक्ष में, तो ये अध्यक्ष कौन था, तो अध्यक्ष था जॉन मार्शल, ठीक है, जॉन मार्शल। अब अब पुरातत्विद दयाराम कौन था वहाँ, मतलब कि उस टाइम कौन उत्खनन किया था, तो दयाराम साहनी, जो हड़प्पा और मोहनजो मोहनजोदड़ो के खोजने में, उसके उत्खनन में बहुत बड़ा योगदान था, ठीक है। हड़प देखिए यहाँ पे देखिए आप, ठीक है, हड़प्पा सर्वप्रथम हड़प्पा स्थल की खोज के कारण इसका नाम हड़प्पा सभ्यता रखा गया। आपको अब देखिए आप क्वेश्चन अब अब किसी अपने फ्रेंड से पूछ सकते हैं, ये बहुत सर बताएंगे हड़प्पा मतलब कि सब सर्वप्रथम हड़प्पा की खोज हुआ, इसीलिए इस सभ्यता का नाम हड़प्पा रखा गया। सर्वप्रथम किसकी खोज हुई, आप क्वेश्चन पूछ सकता है कि निम्नलिखित में से हड़प्पा सभ्यता की उत्खनन में सबसे पहले किसकी उत्खनन हुई, तो उसमें अब क्वेश्चन दे सकता है कि रोपड़, आलमगीरपुर, दायमाबाद, सुकादेर, ठीक है। अब क्वेश्चन चार दे सकता है, उसमें राइट आंसर क्या होगा, तो राइट आंसर होगा हड़प्पा। तो नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। जैसे कि सर जॉन मार्शल के निर्देशन निर्देशानुसार में ही राखल बनर्जी, राखल दास बनर्जी द्वारा सिंधु घाटी सभ्यता तथा मोहनजोदड़ो की खोज 1922 में की गई। देखिए सन जॉन मार्शल इसके ही द्वारा यानी कि इसके निर्देश अनुसार तो कौन, तो राखल दास बनर्जी जो सिंधु घाटी सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल मोहनजोदड़ो की खोज 1922 में की। 1921 में हड़प्पा की खोज हुआ। देख लीजिए अब पॉइंट याद रखिएगा, 1921 में किसका हुआ है, तो 1921 में हड़प्पा का हुआ है, ठीक है, हड़प्पा हड़प्पा का हुआ है। और 1922 में किसकी हुई, तो मोहनजोदड़ो की खोज हुई। तो ये कौन किया, तो ये राखल दास बनर्जी किया, ठीक है। नेक्स्ट देखिए दूसरा है कि रेडियो कार्बन विधि। देखिए रेडियो कार्बन पद्धति आ गया, यानी कार्बन चौदह इसको भी कहते हैं। जैसे नवीन विश्लेषण पद्धति के द्वारा हड़प्पा सभ्यता का काल निर्धारण 2500 से 1750 ईसा पूर्व माना जाता है। इसके काल में बहुत से विवाद अभी भी है कि इसके काल कब से कब माना जाते हैं, तो ये कब से कब माना जाते हैं, तो 2500 से लेकर 1750 ईसा पूर्व। ये किस विधि द्वारा मापे जाते हैं, तो मतलब माना गया है तो ये रेडियो कार्बन पद्धति के द्वारा मापा गया, ठीक है। जैसे कि यहाँ दिया गया है, ये सभ्यता 400 या 500 वर्षों तक विद्यमान रही। देखिए 400 से 500 वर्षों तक इस सभ्यता विद्यमान रही तथा 2200 ईसा पूर्व से 2000 ईसा पूर्व के मध्य तक ये अपनी परिपक्व अवस्था में था। देखिए परिपक्व अवस्था में था, ठीक है। नवीन शोध के अनुसार ये सभ्यता लगभग 8000 साल पुरानी है। आप क्वेश्चन में पूछ सकते हैं या ये एक वर्तमान स्थिति बता रहा है, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप अब इस, इस इसके बारे में यदि लिखेंगे कि वर्तमान में यानी कि नवीन शोध के अनुसार हड़प्पा सभ्यता लगभग आठ हज़ार साल पुरानी मानती है, तो आपको मतलब कि कुछ प्लस पॉइंट मिल सकता है इससे, ठीक है। कितना पुरानी, आठ हज़ार साल पुरानी नवीन शोध के अनुसार। चलिए नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं, बस आप आखिरी है। जैसे कि देखिए सिंधु घाटी सभ्यता के निर्माताओं के निर्धारण का महत्वपूर्ण स्रोत क्या है, ठीक है। अब क्वेश्चन देखिए, अब यहाँ देख सो, सोचने वाली बात है कि सिंधु घाटी सभ्यता के निर्माताओं के निर्धारण का महत्वपूर्ण स्रोत क्या है, मतलब कि सिंधु घाटी सभ्यता का निर्माण किसने किया, ये कहाँ से आया, अचानक तो कोई चीज़ आ, आ नहीं सकता है। निर्माताओं का निर्धारण किस स्रोत से किया जाए, तो क्या हुआ कि उत्खनन, अब बहुत लोग वैज्ञानिक सब क्या किया कि उत्खनन से जो प्राप्त कंकाल जो था, सबसे अधिक कंकाल मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुए, ठीक है, मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुए। इनके परीक्षण से यह निर्धारित किया गया हुआ कि सिंधु सभ्यता में चार प्रजाति निवास करती थी, ठीक है। अब इसकी आधार पर बता रहा है, ये कंकाल के आधार पर बता रहा है। वो कंकाल कहाँ मिला है, तो वो कंकाल आपका जाके मोहनजोदड़ो में मिला है।
याद रखते जाइएगा, कंकाल कहाँ मिला? मोहनजोदड़ो में। तो मोहनजोदड़ो जो कंकाल मिला उसके परीक्षण किया, उसके अध्ययन किया वैज्ञानिकों ने, तो वैज्ञानिकों ने इस परीक्षण में क्या पाया गया है उससे चलिए बातें। तो उस परि मतलब कि जो परीक्षण किया उसमें पाया गया कि हड़प्पा सभ्यता में तो सिंधु तो किसमें क्या थे, कितने प्रजाति थे? इसमें चार प्रजाति थे, यानी चार प्रजाति के निवास करती थी, ठीक है। और जिसमें से भूमध्य सागर हुआ, प्रोटोस्ट्रालाइड हुआ, अल्पाइन हुआ, मंगोलाइड हुआ, ठीक है। एक दो तीन चार हो गया, एक दो तीन चार, ये चार प्रजाति के थे। किस आधार पर? कंकाल के आधार पर। कंकाल कहाँ प्राप्त हुआ है? तो कंकाल आपका जाके मोहनजोदड़ो में प्राप्त हुआ। तो किस आधार पर? तो मानव कंकाल के आधार पर, ठीक है। चार प्रजाति भूमध्य सागर, प्रोटोस्ट्रालाइड, अल्पाइन और मंगोलाइड, ठीक है, मंगोलाइड। अब देखिए इसमें आप सबसे अधिक किस प्रजाति पाए, मतलब कि किस प्रजाति के लोग पाए गए? सबसे अधिक भूमध्य सागर प्रजाति के लोग पाए। आप क्वेश्चन पूछ सकता है कि हड़प्पा सभ्यता में सबसे अधिक किस जाति की प्रजाति पाए गए? तो भूमध्य सागर प्रजाति पाए गए, ठीक है। आपको कैसा लगा आप कमेंट में बताइएगा कि आपको क्या नया चीज़ इस वीडियो से जानने मिला, ठीक है। तो लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा और दोस्तों को भी दिखाइएगा ये वीडियो, क्योंकि वो ये वीडियो हर एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है।